नमस्कार, HimachalExamHub में आपका स्वागत है। ये है पेपर Copyholder का, जिसका Post Code था nine eight nine eight to नौ सौ बासी, जो HPSSC Hamirpur के द्वारा पेपर कंडक्ट करवाया गया था। तो इसका मैं सेकंड पार्ट लेके आ रहा हूँ। फर्स्ट पार्ट मैंने डाल दिया है यूट्यूब पे, और मैंने Telegram ग्रुप भी बना लिया है HimachalExamHub के नाम से, और मैं उसका लिंक भी डाल दूँगा आपके डिस इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। आप जल्दी से Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए पीडीएफ फाइल के लिए। तो आइए डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 119 से। क्वेश्चन नंबर 119, एल्यूमिनियम किससे प्राप्त होता है? तो एल्यूमिनियम प्राप्त होता है आपका बॉक्साइट से। सी इसका सही आंसर है 119 का। Next question, next question 120, chemical name of bleaching powder is. Bleaching powder का केमिकल नेम क्या है? तो उसका केमिकल नेम है कैल्शियम हाइपोक्लोराइट। बी इसका सही आंसर होगा। Next question, the chief one twenty one, the chief source of naphthalene is. Naphthalene का प्रमुख स्रोत है, तो नेफ्थलीन का जो है आपका प्रमुख स्रोत वो है कोलतार। ए इसका सही आंसर होगा 121 क्वेश्चन का। Next question 122, which is used as a disinfectant in drinking water. पीने के पानी में विषक्रामक के रूप में क्या प्रयुक्त होता है? तो ये होता है आपका 122 का सही आंसर है आपका डी, क्लोरीन। डी इसका सही आंसर है। Next question 123, which rays cause skin damage. कौन से किरण त्वचा को हानि पहुंचाते हैं? तो ये सभी को होता है कि यूवी किरणें, अल्ट्रा वायलेट किरणें त्वचा को हानि पहुंचाती हैं। 123 का बी सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 124, ये हिमाचल जी के स्टार्ट होती है यहाँ से। तो Himachal Pradesh got the status of full fledged state on. Himachal Pradesh ने पूर्ण राज्य का दर्जा कब प्राप्त किया? तो ये आपका प्राप्त किया है 25 जनवरी 1971 को। डी इसका सही आंसर है 124 का। Next question, who is the deputy speaker of Himachal Pradesh Vidhan Sabha. Himachal Pradesh विधानसभा का डेप्यूटी स्पीकर कौन है? तो ये है आपके हंसराज जी। सी इसका सही आंसर होगा 125 का। Next question 126, total number of municipal corporation in Himachal Pradesh is. Himachal Pradesh में कुल म्यूनसिपल कॉरपोरेशनों की संख्या कितनी है? तो 126 का आंसर होगा आपका डी, फाइव एम सी हैं हिमाचल प्रदेश में। Next question 127, headquarter of district Kinnaur of Himachal Pradesh is at. Himachal Pradesh के कांगड़ा जिले का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये है आपका धर्मशाला में। 127 का डी सही आंसर है। Next question 128, salt mines are located in Himachal Pradesh at which place. Himachal Pradesh में किस स्थान पर नमक की खदानें स्थित हैं? तो ये स्थित है आपकी गुम्मा में। डी इसका सही आंसर है। Next question 129, doctor Y S Parmar university of horticulture and forestry is located at which place in Himachal Pradesh. Doctor Y S Parmar बागवानी और वान-, वानिकी विश्वविद्यालय हिमाचल प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है आपका नौणी में। डी इसका सही आंसर होगा। Next question 130, which district has largest road length in Himachal Pradesh. Himachal Pradesh में किस जिले में सर्वाधिक लंबाई की सड़कें हैं? तो ये हैं आपकी मंडी डिस्ट्रिक्ट में। बी इसका सही आंसर होगा। Next question 131, which district has lowest urban population in Himachal Pradesh. Himachal Pradesh में किस जिले में सबसे कम शहरी जनसंख्या है? तो अगर हम बात करते हैं आपके 131 की, तो किन्नौर इसका सही आंसर होगा। वैसे किन्नौर और लाहौल स्पीति दोनों में ही शहरी जनसंख्या कम है, पर इसका सही आंसर किन्नौर होगा। Next question 132, Pabbar valley in Himachal Pradesh is also known as. Himachal Pradesh में पब्बर घाटी इस नाम से भी जानी जाती है। तो 132 का सही आंसर होगा आपका डी, जो आपकी रोहड़ू घाटी है इसी को ही पब्बर घाटी के नाम से जाना जाता है। Next question 133, Gayfang Himand Himachal Pradesh में किस जिले में स्थित है? तो ये स्थित है आपका लाहौल स्पीति जिले में। ए इसका सही आंसर होगा। Next question 134, which is the largest artificial lake in Himachal Pradesh. Himachal Pradesh में कौन सबसे बड़ी कृत्रिम झील है? तो ये है आपकी गोविंद सागर लेक। सी इसका सही आंसर होगा। और इसकी लेंथ भी पूछ ली जाती है कि कितने किलोमीटर है, तो 88 किलोमीटर लेंथ है गोविंद सागर लेक की। Next question 135, the large, the last ruler of Bushahr princely state was. Bushahr राजसी राज्य का अंतिम शासक था, तो अंतिम शासक, अ, इसका था पदम सिंह। 135 का ए सही आंसर है। Next question 136, Chamba Rang Mahal was founded by. Chamba Rang Mahal की स्थापना किसने की? तो 136 का सही आंसर है आपका डी, उमेद संग, अ, सिंह ने स्थापना करी चंबा रंग महल की। Next question 137, which is popularly no, popularly known as Chhoti Kashi in Himachal Pradesh. Himachal Pradesh में छोटी काशी नाम से भी लोकप्रिय क्या है? तो ये है आपका छोटी काशी आपकी मंडी को कहा जाता है।
Next question 138, the Shimla hill states Himalayan Riyasati Riyasati Prajamandal was founded in which year? Himachal Pradesh Shimla hill states पहाड़ी राज्यों का हिमालय हिमालयन रियासती प्रजामंडल की स्थापना किस वर्ष हुई? तो 138 का सही आंसर है आपका डी, 1938 में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 139, sorry 139, which is the executive executing agency of lower Uhl hydroelectric project in Himachal Pradesh? तो फ्रेंड्स ये डाउटफुल है क्वेश्चन, मुझे इसका मिला नहीं कहीं पे कुछ भी, तो जब प्रोविजनल आंसर की आएगी तब देख लेंगे इस क्वेश्चन को। Next question one one forty, Shakti Devi temple is located at which place in Himachal Pradesh? Shakti Devi मंदिर हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर स्थित है? तो ये स्थित है आपकी छतराड़ी में। ए इसका सही आंसर होगा। Next question 141, which is the last human habitation on the Indian front in Kinnaur district of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh के किन्नौर जिले में भारत का अंतिम मानव आवास क्या है? तो ये है आपका चितकुल। 141 का डी सही आंसर होगा। Next question 142, at which place in Himachal Pradesh has a vegetable ghee plant in the private sector been set up? Himachal Pradesh में किस स्थान पर निजी क्षेत्र का एक वनस्पति घी प्लांट संयंत्र स्थापित हुआ है? तो ये हुआ है आपका नालागढ़ में। सी इसका सही आंसर होगा। Next question 143, which is a dance of archery? कौन सा धनुर्विद्या का नृत्य है? तो ये नृत्य आपका ठोडो ठोडा नृत्य। ए इसका सही आंसर है। 144, which Bollywood personality was named by NITI Aayog to promote the women entrepreneurship platform in the year 2018? वर्ष 2018 में महिला सशक्तिकरण मंच को प्रोत्साहन देने के लिए नीति आयोग द्वारा किस बॉलीवुड व्यक्तित्व को नामित किया गया था? तो ये किया गया था आपका सुशांत सिंह राजपूत को। सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 145, ये करंट अफेयर के क्वेश्चन है। 145, which Indian state UT has recently launched an integrated flood warning system named I flows? किस भारतीय राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने हाल हाल ही में आई फ्लोज नामक संकलित बाढ़ चेतावनी तंत्र लॉन्च किया है? तो 145 का सही आंसर होगा आपका सी, महाराष्ट्र ने लॉन्च किया। Next question 146, which social media platform has recently launched a new feature called Fleets in India? किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ने हाल ही में भारत में नया feature fleet launch launch fleet launch किया है? तो ये लॉन्च किया है आपका ट्विटर ने। बी इसका सही आंसर होगा। 147 As of 2020 which was the safest year in the Indian Railway with zero passenger fatality for the first time? 2020 तक भारतीय रेलवे में प्रथम बार शून्य यात्री अपमृत्यु के साथ कौन सा सबसे सुरक्षित वर्ष था? तो 147 का सही आंसर होगा आपका डी, 2019-20। Next question 148, Joe Biden who was in news recently is the is the nominee for which country's presidential presidential elections? Joe Biden जो हाल ही में समाचारों में थे वो किस देश के राष्ट्रपति चुनाव के नॉमिनी थे? तो ये वो थे आपके यूएसए के। सी इसका सही आंसर होगा। Next question 149, Hamza Koya who recently passed away due to COVID-19 was associated with which sports? Hamza Koya जिसका कोविड नाइन्टीन के कारण निधन हुआ किस खेल से संबंधित थे? तो ये थे आपके संबंधित आपके फुटबॉल से। बी इसका सही आंसर होगा। Next question 150, India recently unveiled Panchsheel campaign to secure as elected seat at which international forum? Bharat ने हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय फोरम में निर्वाचित पद सुरक्षित करने हेतु पंचशील अभियान अनावर अनावरित किया? तो ये किया आपका United Nation United Nation Security Council में। ए इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ one fifty one, the government has recently allowed filing of GST monthly return through SMS service up to which limit? सरकार ने हाल ही में किस सीमा तक जीएसटी मासिक रिटर्न एसएमएस सेवा से भर, भरने की अनुमति दी है? तो यह नील रिटर्न। 151 का ए आंसर होगा। तो हमने कंप्लीट GK Section अब डिस्कस कर लिया आपके इस पेपर का, जो था आपका Copy Holder, जिसका Post Code था 982। तो हमने पूरा GK Section डिस्कस कर लिया इसका। और आप जल्दी से जल्दी Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लें HimachalExamHub के नाम से, और मैं लिंक भी डाल दूंगा Telegram ग्रुप का इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो आप जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लें लिंक Telegram का, जिससे आपको कोई भी अपडेट है वो जल्दी से जल्दी मिल जाएगी वहाँ पे। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब, शेयर और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।